हेलो एवरीवन, स्वागत है आप लोगों का मेरे यूट्यूब चैनल LWD job में। केंद्रीय विद्यालय की तरफ से नया नोटिफिकेशन जारी किया गया है vacancy का। पीआरटी में ऑल सब्जेक्ट की vacancy है, टीजीटी, पोस्ट ग्रेजुएट टीचर्स और इसके अलावा भी जो है कई पोस्ट हैं जहां आवेदन किए जा सकते हैं। पूरे भारत के कैंडिडेट बिल्कुल आवेदन कर पाएंगे अगर यहां पर उनकी एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया, एज जो है उसे पूरा करते हैं। फिक्स्ड सैलरी रहेगी। पीजीटी की अगर हम बात करें तो 27,000 से अधिक जो है सैलरी यहाँ पर रहने वाली है। तो चलिए देख लेते हैं, सबसे पहले सब्जेक्ट देखेंगे, vacancy कहाँ से आई हुई है, कौन-कौन आवेदन कर पाएंगे। सबसे पहले सब्जेक्ट आप देखें पीजीटी में हिंदी, इंग्लिश, मैथ्स, भौतिक शास्त्र, रसायन शास्त्र, जीव विज्ञान, वाणिज्य और अर्थशास्त्र की vacancy है। कंप्यूटर साइंस की vacancy है पीजीटी में। कंप्यूटर अनुदेशक की प्राथमिक एवं माध्यमिक विभाग के लिए vacancy है। ट्रेंड ग्रेजुएट टीचर्स में हिंदी, इंग्लिश, संस्कृत, सामाजिक विज्ञान, गणित और विज्ञान की vacancy. प्राइमरी टीचर्स की अगर बात करें तो ऑल सब्जेक्ट की vacancy है। आप किसी भी सब्जेक्ट के लिए जो है यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं वन टू फाइव के टीचर्स के लिए। एजुकेशन काउंसलर की, नर्स फीमेल की, योगा इंस्ट्रक्टर की एंड स्पेशल एजुकेटर की vacancy है। तो एक बार देख लेते हैं vacancy कहाँ से आई है। केंद्रीय विद्यालय लखीमपुर खीरी से ये vacancy आई है। परीक्षा नहीं होगी, केवल इंटरव्यू रहेगा और इंटरव्यू की date भी डिसाइड है 12 फरवरी और 13 फरवरी। टीजीटी के जितने भी सब्जेक्ट हैं, साथ में कंप्यूटर इंस्ट्रक्टर और नर्स फीमेल, इनका 12 फरवरी को इंटरव्यू रहेगा। 13 फरवरी को पोस्ट ग्रेजुएट टीचर्स के सभी सब्जेक्ट, इसके अलावा पीआरटी, योगा इंस्ट्रक्टर और स्पेशल एजुकेशन एजुकेटर टीचर का, ठीक है। यहाँ पर जो है आप लोगों को एक बात ध्यान में रखनी है, पीजीटी के लिए सीटेट नहीं चाहिए, लेकिन पीआरटी और टीजीटी के लिए जिनके पास सीटेट नहीं है, सीटेट क्वालिफाई नहीं है जिनका, वो आवेदन नहीं कर सकते। शैक्षणिक अनिवार्य योग्यताएं पीजीटी के लिए चाहिए 50% अंकों के साथ आपका स्नातकोत्तर, आपकी जो है मास्टर डिग्री होनी चाहिए, साथ में बीएड। फिक्स्ड सैलरी रहेगी सत्ताईस पाँच सौ, ठीक है, सत्ताईस हजार पाँच सौ फिक्स्ड सैलरी रहेगी। पीजीटी कंप्यूटर साइंस के लिए जो है वो टू फिफ्टी रुपीज जो है यहाँ पर कम कर दिए गए हैं। क्वालिफिकेशन की अगर हम बात करें तो 50% मार्क्स के साथ आपका बीई, बीटेक, कंप्यूटर साइंस या आईटी में, या फिर किसी भी सब्जेक्ट से अगर आपने पोस्ट ग्रेजुएशन किया है, किसी भी सब्जेक्ट से आपके पास पोस्ट ग्रेजुएट डिप्लोमा है कंप्यूटर एप्लीकेशन में, तो भी आप यहाँ पर एलिजिबल रहते हैं। नेक्स्ट हम बात कर लेते हैं कंप्यूटर अनुदेशक प्राथमिक और माध्यमिक विभाग के लिए अलग-अलग सैलरी है। प्राथमिक में अगर आप जाते हैं तो इक्कीस दो सौ पचास आपकी सैलरी रहेगी, माध्यमिक में छब्बीस दो सौ पचास रहेगी। यहाँ पर ग्रेजुएशन अगर आपने किया है किसी भी सब्जेक्ट में या फिर पोस्ट ग्रेजुएशन भी आपने किया है किसी भी सब्जेक्ट में, साथ में आपके पास जो है होना चाहिए डिप्लोमा कंप्यूटर एप्लीकेशन में पोस्ट ग्रेजुएट डिप्लोमा, ठीक है, तो भी आप आवेदन कर सकते हैं। बाकी BE, BTech, computer science, BCA, MCA, MSc computer science, ये तो आवेदन कर ही सकते हैं।
उसके बाद जो है ट्रेंड ग्रेजुएट टीचर्स के लिए 50 परसेंट मार्क्स के साथ में ग्रेजुएशन प्लस 50 परसेंट मार्क्स के साथ में बीएड, सीबीएसई द्वारा आयोजित सीटेट सिक्स टू एट आपका क्वालिफाई होना चाहिए। टीजीटी के जितने भी सब्जेक्ट हैं सब में सैलरी जो है यहाँ पर 26,250 रहेगी। पीआरटी में अगर आप जाते हैं वन टू फाइव के लिए तो यहाँ पर सैलरी 21,250 रहेगी। आपका सी टेट पास होना चाहिए वन टू फाइव का, ठीक है। यहाँ पर पीआरटी के लिए जो है बीएड वाले, डीएड वाले आवेदन करेंगे, ट्वेल्थ के साथ में चाहिए। एजुकेशन काउंसलर के लिए अगर आप अप्लाई करना चाहेंगे तो आपका जो है बीए या बीएससी psychology में, साथ में जो है certificate of diploma in counselling जरूरी होगा। 25,000 जो है यहाँ सैलरी रहेगी। आप देख रहे हैं हर पोस्ट के लिए सैलरी जो है वो अलग अलग है। नर्स फीमेल के लिए अगर आप आवेदन करना चाहेंगे तो डिप्लोमा इन नर्सिंग में होना चाहिए और यहाँ पर सैलरी जो है डे के अकॉर्डिंग दी जाएगी 750, ठीक है। तो ये भी सैलरी जो है आपकी 21-22,000 से अधिक रहेगी। योगा इंस्ट्रक्टर के लिए ग्रेजुएशन किसी भी सब्जेक्ट में और एक साल का जो है ट्रेनिंग योगा में चाहिए। नेक्स्ट स्पेशल एजुकेटर के लिए जो है बीएड होना चाहिए आपका स्पेशल एजुकेशन में। 26,250 स्पेशल एजुकेटर की यहाँ पर सैलरी रहने वाली है। आयु सीमा की अगर हम बात करें तो 18 से लेकर पैंसठ वर्ष जो है यहाँ पर रहेगी। अभ्यर्थी को कंप्यूटर के कार्य ज्ञान की हिंदी और अंग्रेजी में पढ़ने की क्षमता होना आवश्यक है। तो ये जो है थोड़ी बहुत जो है नॉलेज कंप्यूटर की सभी को ही होती है। साक्षात्कार रहेगा। आवेदन पत्र में अपना email ID, phone, mobile number अवश्य दें। साक्षात्कार में उत्तीर्ण अभ्यर्थियों की सूची वेबसाइट तथा विद्यालय नोटिस बोर्ड पर जो है लगा दी जाएगी। फिलहाल जो ये vacancy है ये कॉन्ट्रेक्चुअल बेस पर है। अभी जो है परमानेंट vacancy बिल्कुल आप लोगों को कुछ ही समय बाद जो है दिखाई देगी। ऐसे कैंडिडेट जो कि केंद्रीय विद्यालय में कॉन्ट्रैक्ट बेस पर टीचर हैं तो इनको सबसे ज़्यादा बेनिफिट होता है। जब परमानेंट vacancy आती है और इंटरव्यू चल रहे होते हैं तो आप लोगों को सबसे ज़्यादा फायदा रहेगा। तो एक बार जो है आप लोगों को एप्लीकेशन फॉर्म यहाँ पर दिखा देते हैं। केंद्रीय विद्यालय लखीमपुर खीरी, ये आपका एप्लीकेशन फॉर्म है। ये कहाँ मिलेगा? जैसे ही मेन वेबसाइट पर आएंगे, केंद्रीय विद्यालय लखीमपुर खीरी लखनऊ, यहाँ अनाउंसमेंट सेक्शन में आप लोगों को फर्स्ट जो टाइटल है इसमें आप लोगों को एडवर्टीजमेंट मिल जाएगा डाउनलोड करने के लिए, जिसे मैंने आप लोगों को अभी दिखाया। दूसरे नंबर पर है एप्लीकेशन फॉर्म, इसे आप डाउनलोड कर लेंगे और इस तरीके का एप्लीकेशन फॉर्म होगा। इसे आप लोगों को सही से फिल कर लेना है। उसके बाद जो है क्या करना है, तो यहाँ लिखा हुआ है आवेदन पत्र एक प्रति में अपना रंगीन पासपोर्ट साइज का फोटो चिपकाकर उसमें वांछित जानकारी भरकर फॉर्म के साथ अपने समस्त शैक्षणिक योग्यताएं एवं अनुभव के प्रमाण पत्रों की सत्यापित छाया प्रतियां व आधार कार्ड या पैन कार्ड की छाया प्रति, साथ ही साक्षात्कार के समय मूल प्रतियां अवश्य लेकर आएं। और ये जितने भी डॉक्यूमेंट हैं इनकी फोटोकॉपी को लिफाफे में रखकर और पद का नाम, किस विषय के लिए आवेदन कर रहे हैं ये लिखना है। आवेदन पत्र अनिवार्य रूप से लिखा हो, इसको रजिस्टर पोस्ट या स्पीड पोस्ट के द्वारा भेजना है। last date जो है वो 3 फरवरी 2024 है और 12 और 13 फरवरी रहेगी इंटरव्यू की date, ठीक है। और केंद्रीय विद्यालय लखीमपुर खीरी लखनऊ उत्तर प्रदेश के नाम से स्पीड पोस्ट या रजिस्टर पोस्ट आपको करनी होगी। तो अभी जो आपको क्या करना है, ये फॉर्म जो है आपको डाउनलोड करना है, फिल करना है। जितने भी डॉक्यूमेंट आपके पास हैं, अनुभव प्रमाण पत्र कंपलसरी नहीं है, जिस कैंडिडेट के पास है तो वो बिल्कुल उसकी फोटोकॉपी, जितने भी प्रमाण पत्र आप एप्लीकेशन फॉर्म के साथ अटैच करेंगे उन सबकी फोटोकॉपी ही लगाएंगे, कहीं पर भी जो है ओरिजिनल नहीं लगाना है। लेकिन जब आप इंटरव्यू के समय जाएंगे तो आप लोग अपने ओरिजिनल सर्टिफिकेट डॉक्यूमेंट जितने भी हैं वो सभी लेकर जाएंगे, ठीक है। तो ये vacancy के बारे में जो है आप लोगों को सारी जानकारी मिल गई। जो भी कैंडिडेट अप्लाई करना चाहते हैं तो सी टेट जो है टीजीटी और पीआरटी के लिए कंपलसरी है, PGT के लिए नहीं। तो चलिए मिलेंगे नेक्स्ट vacancy के साथ नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.